हेलो गाइज, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइज हम बात करने वाले हैं दो आईपीओ के बारे में। एक तो है NTPC green energy, nineteen of November को ये आईपीओ ओपन हो चुका है। हम इस वीडियो में जानेंगे इसके एंकर लिस्ट के बारे में, जानेंगे इसका जो सब्सक्रिप्शन डेटा है, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ करीब डेढ़ बजे के आसपास का क्या चल रहा है, लेटेस्ट ग्रे मार्केट में क्या है, उसके साथ गाइस एनटीपीसी के बारे में और जितनी भी बेसिक डिटेल्स हैं वो सब कुछ आपको बताऊंगा और एंकर के बारे में डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद गाइस एक और आईपीओ जो क्लोज हो चुका है जिनका सोल्यूशंस, इसके अलॉटमेंट रिलेटेड और जो भी बेसिक डिटेल्स हैं वो सब आपको बताऊंगा इस वीडियो में। ये दोनों चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो में अंत तक बने रहना ताकि सारी जानकारी सही तरीके से समझ आ सके। और गाइस अगर जो बैकग्राउंड में थोड़ी नॉइस आ रही हो तो प्लीज़ एडजस्ट कर लेना। मैंने आप सभी को टेलीग्राम पे अपडेट किया था कि मैं हॉस्पिटल में हूँ। हमारी फैमिली मेम्बर में एक मेम्बर को आ गया था पैरालिसिस अटैक, उस बात को हो गए दो दिन। फिलहाल तो सारी चीज़ें ठीक है, अभी नॉर्मल है। आप में से जितने लोगों ने भी कमेंट किया या मैसेज किया, आप सभी को मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि भाई दिल से धन्यवाद आप सभी के इस केयर के लिए। फिलहाल सारी चीज़ें ठीक है, सब कुछ सही है। तो ये वीडियो मैं हॉस्पिटल के बाहर ही एक कार में रिकॉर्ड कर रहा हूँ और हो सकता है मेरी वॉइस पिच भी थोड़ी सी लो क्योंकि रात को सोए नहीं हम, तो थोड़ी सी हो सकता है बैकग्राउंड नॉइस आपको आए, तो मेक श्योर कि आप इस चीज़ को प्लीज़ माइंड मत करना, ठीक है। तो चलिए डिटेल्स को स्टार्ट करते हैं हम गाइस एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी की, इसकी बेसिक डिटेल्स से। तो आईपीओ जैसा कि मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में ही ओपन हो चुका है नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को, ट्वेंटी सेकंड को इसकी क्लोजिंग डेट है, ट्वेंटी फिफ्थ को अलॉटमेंट और ट्वेंटी सेवन को लिस्टिंग। प्राइस बैंड आप सभी को पता ही होगा वन जीरो एट का स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे और साइज टेन थाउजेंड करोड़ का है। तो बड़ी कैटेगरी का आईपीओ है और गवर्नमेंट कंपनी है, एनटीपीसी ग्रुप का सब्सिडरी कंपनी है। तो एक बढ़िया मतलब पॉजिटिव सा रिस्पांस इसको मिलना चाहिए था, बट because market की कंडीशन नहीं सही है और प्राइसिंग का थोड़ा सा सही नहीं था, लेकिन जो एंकर लिस्ट आई है उससे चीज़ें सही हो सकती है, फेवर में हो सकती है। तो एंकर लिस्ट को हम देख लेते हैं। तो गाइस इसका जो एंकर लिस्ट है एनटीपीसी ग्रीन का, वो हमने आपके साथ पूरी डिटेल में साझा कर दिया है। कल टाइम ही नहीं मिल पाया साझा करने का, आज साझा किया है, ठीक है। अगर जब आपको डिटेल में हर एक नाम जानना हो, सारा डिटेल जानना हो, तो फिर आप हमारे न्यूज़ चैनल पर जुड़ के एक बजे हमने ये शेयर किया है आज के दिन ही, जाके सारा डिटेल देख सकते हो। मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट में बताऊंगा, ठीक है। और सब्सक्रिप्शन डेटा नॉल के लिए इस न्यूज़ चैनल को ज्वाइन भी करना, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दो नंबर में मिल जाएगा। साथ में गाइस आप इस चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। देख सकते हो यहाँ पे एटीन्थ को मैं नहीं टाइम निकाल पाया तो हमने यहाँ पे अपडेट कर दिया था कि कोई भी चीज़ नहीं देंगे, बट फिर भी हमने लेवल्स आपके साथ साझा किए थे। बट देख सकते हो यहाँ पे आज के दिन प्रॉपर गाइडेंस सपोर्ट के साथ 150 प्लस पॉइंट अगेन मिला है और इससे ज़्यादा की भी उम्मीद है। रनिंग में है अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। प्रॉपर गाइड किया है और एक दिन का नहीं, आप देख लो लास्ट तेरह तारीख को देख सकते हो प्रॉपर 440 पॉइंट अगेन मिला, वो भी गाइडेंस के साथ प्रॉपर पोल करके पूछा भाई किसके पास है किसके पास नहीं है, सारा कुछ देख सकते हो। यहाँ पे चौदह तारीख का लास्ट जो क्लोजिंग थी वीक में, और यहाँ पे आपके सामने है प्रॉपर गाइडेंस 150 पॉइंट अगेन मिला और ये रेगुलर ही मिलता है, ठीक है, हर एक दिन मिलता है। तो इस वाले चैनल को आप जरूर ज्वाइन करना, इसका लिंक सबसे ऊपर डिस्क्रिप्शन में एक नंबर में मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। देख लो इतना बिजी शेड्यूल होने के बाद भी मैंने एक दिन सिर्फ मिस किया है, बाकी रेगुलर आपको मिलती है। आप खुद जाओ चेकआउट करो, आपको पता चल जाएगा प्रॉपर गाइडेंस के साथ। एक नंबर पे इसका लिंक, दो नंबर पे न्यूज़ चैनल का मैंने आपको बता ही दिया है, तीन नंबर पे आपको WhatsApp Channel का जहाँ पे क्रिस्प इन्फॉर्मेशन मिलती है, और चार नंबर पे Instagram का है लिंक, वो भी ज्वाइन करना। Instagram बहुत जरूरी है ज्वाइन करना क्योंकि बैकअप में वहीं पे हम चीज़ें डालेंगे। और अब जो listing day strategy and all होगी वो भी वहीं पर शेयर किया करेंगे। तो एंकर इन्वेस्टर लिस्ट की बात कर रहे थे हम एनटीपीसी ग्रीन की। एनटीपीसी ग्रीन का एंकर लिस्ट अगर जो डिटेल में चेक करना है तो न्यूज़ चैनल पर बताई दी आपको। अब यहाँ पे कुछ मेजर नाम आप देख लो, 107 नाम लगभग आए हैं, जिसमें से जो बिग नेम है उसमें से एलआईसी का नाम है। एलआईसी ने 12.63% और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था एलआईसी का, because एक तो गवर्नमेंट कंपनी है और एलआईसी भी गवर्नमेंट एंटिटी है, तो पैसा आना स्वाभाविक था। और 12.63% पूरे साइज का इन्होंने लिया है। और गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर ने 5.31%, गोल्डमैन सैक्स ने 5.70%, अबू धाबी ने 2.53, एसबीआई लाइफ ने 2.53%, एचडीएफसी लाइफ ने भी 2.53% इसमें लिया। और ये सारे जिन्होंने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करी है उनका नाम था। अगर जो थोड़ा डिटेल में देखें तो अराउंड 3960 करोड़ का एंकर बुक है, मतलब 10,000 करोड़ में इतना एंकर ने पैसा डाल दिया। आईपीओ ओपनिंग के एक दिन पहले डालते हैं। और इसमें जो नाम है गाइस, मेजर नाम मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे आप एक एक करके पढ़ भी सकते हो। मतलब अगर जो मैं रेटिंग करूँ इसकी तो 10 में से बहुत काटने के बाद भी 9.5, मतलब 10 में से 9.5 देना पड़ेगा, और 10 में से 10 भी बोले तो कोई दिक्कत नहीं है। एंकर लिस्ट बहुत बढ़िया आई है, बहुत शानदार आई है, कोई दिक्कत समस्या नहीं है। 107 नाम आए और सारे बढ़िया नाम आए हैं, ठीक है। कुछ अगर जो थोड़े बहुत मिस है तो उसके लिए मैंने 0.5 काट ही लिया, नहीं तो फिर मान लो वो भी नहीं काटना चाहिए। तो एंकर इन्वेस्टर की जो लिस्ट है वो सपोर्ट कर रहा है आईपीओ को। प्राइसिंग का जो दिक्कत है वो तो है ही है, लेकिन अगर जो एंकर इन्वेस्टर ने पैसा डाला और ये ही लोग अगर जो थोड़े बहुत घूम के आते हैं और पैसा डाल देते हैं अगर जो लास्ट डे पे, तो लास्ट डे में जो नेगेटिविटी है वो ख़त्म होकर आईपीओ अच्छा करता हुआ दिख सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे एंकर लिस्ट से फिलहाल तो कोई शिकायत नहीं है। अब बात कर लें इसके सब्सक्रिप्शन डेटा की, तो गाइस सब्सक्रिप्शन डेटा देख सकते हो यहाँ पे एक बज के पैंतीस मिनट का हमने साझा किया है और इसके पहले का भी डेटा आपके साथ साझा किया है। टोटल 0.25% हुआ है, जिस हिसाब से 1483.55 करोड़ रुपीस डाले गए हैं। शेयर होल्डर कैटेगरी में 0.42 टाइम हो चुका है। और शेयर होल्डर कैटेगरी में जो कोई भी कंफ्यूजन हो तो हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जिसमें शेयर होल्डर कैटेगरी में ए टू जेड हर चीज़ बता रखा है, ठीक है। एक बार यहाँ पे थंबनेल लगा रहा हूँ, जाके देखना। इसमें आईपीओ के सेक्टर की एनालिसिस कर रखी है, जो कि डिटेल रिव्यू वीडियो में मैं मिस कर गया था। डिटेल रिव्यू वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा और ये Sector Analysis वाली वीडियो देख लेना, उसमें आपको Shareholder Quota की रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत है तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। सेक्टर की एनालिसिस जरूर देखना, पॉजिटिविटी आएगी, ठीक है। तो शेयर होल्डर मतलब लग रहा है आज क्लोज होते होते 70-80% तो कर ही जाएंगे और डे 2 तक, या हो सकता है आज के दिन ही, चांसेस थोड़े लो हैं लेकिन आज के दिन भी फुल हो सकता है। और यहाँ पे एम्प्लॉय ने 0.13 टाइम किया है, रिटेलर्स ने अपना कोटा फुल कर दिया है, 904 करोड़ रुपीस डाले हैं। एच एन आई ने कलेक्टिवली 0.1 डाला है, ना के बराबर है, क्यू आई बीज ने भी ना के बराबर पैसा डाला है। फिलहाल एक बज के पैंतीस मिनट मतलब डेढ़ बजे का डेटा है, ये और बढ़ भी सकता है। लास्ट आपको हम 5 बजे के आसपास का जो डेटा है मतलब क्लोजिंग का, वो न्यूज़ चैनल पे, WhatsApp Channel, Instagram तीनों जगह पे शेयर कर देंगे, ठीक है। फिलहाल जीएमपी की बात करें तो जीएमपी 1 रुपये की निकलती दिख रही है और अगर जो मार्केट जैसा आज सही रहा, बुकिंग नहीं आई, कल भी सही रहा या पॉजिटिव रहा, तो उस कंडीशन में हो सकता है जीएमपी भी रिकवर कर जाए, ठीक है। तो अगला नाम है गाइस जिसके बारे में बात करेंगे, zinka logistics. zinka logistics में मैं आपको जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो एक बार ही शेयर कर पाया था, सॉरी फॉर that, लेकिन मैंने कोशिश की कि भाई तीन बजे आपको शेयर कर दिया, एक घंटे बाद फिर शेयर कर दूंगा, बट नेटवर्क ही नहीं था फ़ोन में, जिस प्लेस पे था वहाँ पे नेटवर्क ही नहीं था कि मैं किसी से बोल भी पाऊँ टीम में से कि भाई ये सब्सक्रिप्शन डेटा शेयर कर देना। तो तीन बजे का वैसे मैंने दे दिया था, I hope ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मैंने वीडियो भी दे दी थी फाइनल डिसीजन की, उसमें सब कुछ क्लियरली बता दिया था। और ओवरऑल देखें क्लोजिंग का तो 1.71 टाइम सब्सक्राइब हुआ है, 1145 करोड़, 1145.44 करोड़ रुपीस टोटल डाले गए हैं, डेटा आपके सामने है। रिटेलर्स ने 1.13 टाइम किया है। अगर जो यहाँ पे अलॉटमेंट चांसेस की बात करें तो काफ़ी बिड कैंसिल हुई है और यहाँ पे जो अलॉटमेंट है वो पक्का पक्का मिलना है, चाहे आपने बिग एच एन एम लगाया, चाहे स्मॉल एच एन एम लगाया, चाहे रिटेलर्स में लगाया है। आपने अगर जो अलॉटमेंट लगाया है, कैंसिल नहीं किया, कोई गलती नहीं की, तो आपको अलॉटमेंट मिल ही जाएगा। और अगर जो आपको अलॉटमेंट चेक करना है जिनका का, तो केफिन की वेबसाइट पे आज अलॉटमेंट आ जाएगा और जल्दी दे देता है। जब भी आएगा हम न्यूज़ चैनल पे साझा कर देंगे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे और Instagram पे भी साझा कर देंगे, तो आप उनको ज्वाइन कर लो। केफिन टेक की वेबसाइट पे इसका अलॉटमेंट आपको चेक करना है। फिलहाल बात करें ग्रे मार्केट प्रीमियम की, तो हमें इसका जी एम पी जीरो निकलता दिख रहा है, कोई भी डिमांड फिलहाल नहीं है। तो I hope मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। अगर आपको कुछ भी एनटीपीसी के बारे में पूछना है मुझे कमेंट करके आप बता देना, अगली किसी वीडियो में कवर कर लूँगा, ठीक है। और गाइस सपोर्ट दिखाना मत भूलना, आपको क्योंकि चीज़ें चाहिए, आपको ऑन टाइम अपडेट चाहिए, इसलिए हम अपना पूरा टाइम, पूरा फोकस हर एक सिचुएशन में रखते हैं, ध्यान देते हैं कि आपको चीज़ें मिलें। तो अगर जो हम आपके लिए इतना कर रहे हैं तो थोड़ा सा सपोर्ट आपका ही बनता है। चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट दिखाना, बाकी Instagram को फॉलो जरूर कर लेना एज अ बैकअप, और बाकी चैनल्स को भी आप फॉलो कर सकते हो। और कमेंट करके जरूर बता देना अगर जो वीडियो से आपको चीज़ें समझ आई है, फ़ायदा मिला है तो, ठीक है। तो आप क्या करने वाले हो एनटीपीसी में ये भी बताना। मिलते हैं हम अगली वीडियो में। कर थोड़े thank you watching guys, please tell this and bye bye for now.